एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में मिन्नी नाम की एक प्यारी बिल्ली रहती थी। मिन्नी बहुत ही चंचल और साहसी थी। वह पूरे गांव में घूमती और नए दोस्त बनाती रहती थी। एक दिन मिन्नी ने सुना कि गांव के पास वाले जंगल में एक जादुई पेड़ है जो इच्छाएं पूरी करता है। मिन्नी ने तय किया कि वह उस पेड़ को ढूंढेगी। उसने अपने दोस्तों को यह बात बताई और सभी ने उसके साथ जाने का फैसला किया। उसके दोस्तों में मोहन खरगोश, गुड्डू गिलहरी और बबलू कबूतर शामिल थे। रास्ते में उन्हें कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा। एक नदी को पार करते समय मोहन खरगोश पानी में गिर गया, लेकिन मिन्नी ने अपनी चतुराई से उसे बचा लिया। जंगल में आगे बढ़ते हुए उन्हें एक गहरी खाई मिली। बबलू कबूतर ने उड़कर दूसरी तरफ जाकर एक मजबूत बेल लाई, जिससे सभी खाई पार कर सके। इन हिंदी आगे बढ़ते हुए मिन्नी और उसके दोस्तों ने हिम्मत नहीं हारी। उन्होंने अपनी एकजुटता और साहस से हर चुनौती का सामना किया। जब वे जंगल के और गहराई में पहुंचे तो उन्हें वहां एक विशाल और खूबसूरत जादुई पेड़ दिखाई दिया। पेड़ की शाखाएं चमक रही थीं और हवा में हल्की हल्की घंटियों की।